हेलो डियर, मैं भूतेश आप लोगों का e1 coaching center YouTube channel पर बहुत बहुत वेलकम करता हूं। तो भाई, जिस चीज़ का बच्चों को बहुत ज़्यादा दिनों से इंतज़ार था, काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट कर कर के कान पका दिए थे, हैं? आंखें पका दी थी ईमेल में, तो ये बोलो कान नहीं। तो आप लोगों के सामने मैं लेकर आया हूँ बिगेस्ट प्राइस ड्रॉप एवर, जो अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर है, एजुकेशन को और ज़्यादा अफोर्डेबल बनाने की तरफ, बेटर एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुंचाने के लिए ये एक छोटा सा स्टेप हम उठाएंगे। तो जितने भी बच्चे 2024 के अंदर जितने भी एसएससी के एग्ज़ाम है, whether be it CGL, CHSL, MTS, CPO, ICAR, phase, किसी भी एग्ज़ाम की मैं अलग-अलग एग्ज़ाम के लिए अलग-अलग बैच लॉन्च नहीं करूंगा, अपने प्लेटफॉर्म पर नहीं लॉन्च होते हैं। आपने देखा कि CHSL के लिए अलग कर दूँ, CGL के लिए अलग कर दूँ, अभी CPO का एग्ज़ाम निकला है उसके लिए अलग से बैच लॉन्च कर दूँ, नहीं, एक ही साथ इन सारे एग्ज़ाम की तैयारी हो सकती है और अलग-अलग आप कर भी नहीं सकते क्योंकि सिलेबस सेम है, डिफ़िकल्टी सेम है, सब कुछ सेम है। तो आप किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी करना चाह रहे हैं 2024 के अंदर एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम की, तो उसके लिए एक सब्जेक्ट के लिए one course is more than enough, ठीक है। तो जितने भी अपने कोर्सेज हैं उनके ऊपर अब तक इतना बड़ा प्राइस ड्रॉप किया नहीं है, इसके लगभग कभी किया नहीं है, वो हम करने वाले हैं। तो सीधा स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा भाई। नंबर वन, मैं आपको बताऊंगा कि कोर्स के अंदर आपको क्या मिलता है, कोर्सेज के बारे में थोड़ी सी डिटेल। देन नंबर टू, मैं आपको फ़ी बता दूंगा कुछ कोर्सेज की। वैसे तो बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, अलग-अलग तरीके से आप कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हैं। छः महीने के लिए, बारह महीने के लिए, आठ महीने के लिए, अलग से अरिथमेटिक चाहिए, एडवांस चाहिए, ऐसे ऐसे कर करके। बट कुछ कोर्सेज की मैं आपको फ़ी बता दूंगा जिनको मैं टारगेट कर रहा हूँ, जिनके अंदर आपको एनरोल होना चाहिए, आपके लिए सबसे बेटर रहेगा। एंड नंबर थ्री, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप डेमो ले सकते हैं एंड ऑल दैट, ठीक है। सबसे पहले तो जो अपने ई वन के स्टूडेंट हैं भाई, जो पहले रह चुके हैं, वो आप अपने व्यूज शेयर कर दो, ऑनेस्ट व्यूज शेयर करो, कोई दिक्कत नहीं है, हमें पता है कैसे रिव्यूज़ आएंगे, ठीक है। नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो ताकि जो बाकी स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस चीज़ के बारे में पता चले। अपनी जो सेल्स टीम है वो तुम ही हो, वॉलंटियर सेल्स टीम, फ्री के बिना तनख्वाह के, ठीक है। तो चलिए अभी सबसे पहला स्टेप मैं आपको ये बताता हूँ कि कोर्स के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। This is the most efficient content format. जिस फॉर्मेट में आपको कोर्सेज मिल रहे हैं वो स्पेशली रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं। जल्दी से मैं बता देता हूँ, तीन तरह से आपको कोर्स मिल सकता है। लाइव मिल सकता है, लाइव का ही रिकॉर्डेड फॉर्मेट मिल सकता है, या फिर स्पेशली रिकॉर्डेड फॉर्मेट मिल सकता है। सबसे बेटर फॉर्मेट ये है, दूसरे नंबर का फॉर्मेट ये है, तीसरे नंबर का फॉर्मेट ये है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, इसमें टाइम वेस्ट हुआ हुआ रिकॉर्ड भी हो जाता है। स्पेशली रिकॉर्डेड फॉर्मेट के अंदर हम बिना कोई एक्स्ट्रा बात किए फालतू की पूरा आपको अच्छे तरीके से पढ़ाने पर फोकस करते हैं। और जो ऐसे एस्पिरेंट है जो जॉब लेते हैं उनको यही चाहिए होता है, जो वाकई में जॉब क्रैक करना चाह रहे हैं, जो टाइम पास नहीं करना चाह रहे हैं, अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाह रहे हैं कि बीच में मैं चुटकुले सुनूँ, शेर व शायरी सुनूँ, ठीक है, उनको तो हम वैसे भी एंटरटेन नहीं करते। तो दी मोस्ट एफिशिएंट, मैं एफिशिएंट क्यों बोल रहा हूँ, एक बच्चा हो सकता है एक साल में, अब पढ़ने वाला बच्चा है जॉब तो ले ही लेगा, एक साल में जॉब ले, दो साल में जॉब ले, तीन साल में जॉब ले, काम तो मान लो सबने सेम ही किया है, इसने भी इंस्पेक्टर की पोस्ट ली, इसने भी और इसने भी, लेकिन जिसने एक साल में ली उसकी ज़्यादा एफिशिएंट रही ना तैयारी। तो अगर आप कम टाइम में जॉब पाना चाह रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट फॉर्मेट रहेगा कंटेंट का, ठीक है। जितना भी टाइम आप डिवोट करोगे सारे का सारा यूज होएगा। और ये सबसे ज़्यादा हैवी पड़ता है टीचर के ऊपर, क्योंकि हमें बिना रुके बोलना पड़ता है, बहुत कम ही हम रुक सकते हैं, क्योंकि भैया स्पेशली रिकॉर्ड हो रहा है, बीच में मैं ये नहीं बोल रहा मैं आपके कमेंट पढ़ रहा हूँ, तुम भी बताओ, ठीक है। और इतना हमें एक्सपीरियंस है, बच्चे की नस नस से वाकिफ़ है, कहाँ पर कैसे फंसेगा, ठीक है। देन जो कंटेंट है इसका सेकंड फ़ायदा क्या है, एक तो टाइम वेस्ट नहीं होता, एफिशिएंट है, content is available right now, आप अभी कोर्स के अंदर एनरोल करो, आपको सब कुछ मिल गया। आप अपनी पेस पर बढ़ सकते हो, वीडियो की स्पीड को तेज़ और मंदा कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके ऐसे सोच सकते हो, लाइव बैच होगा तो सोच नहीं सकते, पीछे रह जाएंगे, फिर फिर कमेंट करने का क्या फ़ायदा, सोच सकते हो कि हाँ ऐसे है वैसे है, तो बेस्ट फॉर्मेट है ये, ठीक है। ये भी नहीं है टीचर बीमार हो गया, कुछ लेट हो गया, बैच पूरा हुआ नहीं हुआ, नहीं, लेटेस्ट चीज़ रिकॉर्ड करके अभी के अभी आपको दी गई है, ठीक है। देन इसके अंदर क्या मिलेगा आपको, वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, ठीक है। वीडियो लेक्चर्स अपने आप में कंप्लीट सिलेबस कवर करवाते हैं, Tier 1 Tier 2 उसके लिए अलग-अलग बैचेस नहीं है, पूरा कंटेंट इसी के अंदर हो जाएगा। Tier 2 के लिए जो मैं बैच लॉन्च करता हूँ वो प्रैक्टिस बैच होता है, मतलब दो महीने डेढ़ महीने के अंदर पूरे मैथ में से एक दो तीन बार कैसे गुजरना है वहाँ पर वो मैं गुजारता होता हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर Tier 1 Tier 2 सब कुछ कंप्लीटली कवर है, जीरो से बिल्कुल एंड लेवल तक, हंड्रेड परसेंट लेवल तक, हंड्रेड परसेंट रिलेवेंट अपने कोर्सेज रहेंगे। जब स्टूडेंट ये बोलते हैं ना कि सर जो आपने पढ़ाया वही आया, मेरे को ये लगता है भाई ऑब्वियसली वही नहीं आएगा तो क्या बात, फिर तो, तो ऑफ कोर्स एसएससी एक ऐसा एग्ज़ाम है जो बहुत ही ज़्यादा रिपीटिटिव नेचर का एग्ज़ाम है, बहुत ही ज़्यादा प्रेडिक्टेबल नेचर का एग्ज़ाम है, ठीक है। तो जो भी आप पढ़ोगे एक एक सेकंड वेस्ट नहीं होएगा, सीधा एग्जाम में आएगा। अपनी हवा बनाने के लिए फालतू के काम, फालतू के सवाल, फालतू के कंसेप्ट बिल्कुल नहीं करवाते, और लेटेस्ट सिलेबस रहेगा जैसा फिलहाल ट्रेंड चल रहा है।
वीडियो लेक्चर्स के अंदर ये सारी चीज़ें होंगी और जो भी वीडियो लेक्चर्स में क्वेश्चन वगैरह करवाए जाएंगे, जो कुछ भी हैं, वो सब प्रिंटेबल फॉर्मेट में होंगे और ये दोनों चीज़ें हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगी। कैसे? जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज यूज़ कर रहा हूँ, ऐसे इंग्लिश टाइप, ठीक है। क्वेश्चन हिंदी में भी होगा, इंग्लिश में भी होगा, वीडियो जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ वैसे बनाते हैं हम। क्लियर है? ओके जी। Then very well structured study material, जो स्टडी मटेरियल है वो टाइप वाइज, लेवल वाइज, एक टाइप एक जगह, उसके अंदर भी पहले कमज़ोर लेवल, अच्छा लेवल, अच्छा लेवल, अच्छा लेवल, ऐसे अरेंज किया हुआ आपको मिलेगा हर एक सब्जेक्ट के अंदर। कुल मिलाकर ये आपका सिर्फ कंटेंट का सिर्फ एकमात्र सोर्स हो सकता है। इसके अलावा आप कहीं से भी कोई भी कंटेंट नहीं कंज्यूम करेंगे तो भी आपका बढ़िया पोस्ट पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। कंटेंट की रिसर्च और वो इकट्ठा करने में, कंपाइल करने में हम कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप राइट गाइडेंस के अंडर काम करते हो तो जॉब बहुत, हर साल हज़ारों कैंडिडेट है जो फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर जॉब क्रैक करते हैं और बढ़िया जॉब क्रैक करते हैं, ठीक है भाई। नेक्स्ट कुछ यूनिक फीचर्स हैं जो इन कोर्सेज के अंदर आपको मिलते हैं, किसी सब्जेक्ट में कोई, किसी सब्जेक्ट में कोई। जैसे एनिमेशन फॉर विजुअलाइजेशन, मैथ के अंदर खास करके मैं एनिमेट करके आपको पढ़ाता हूँ जहाँ पर ज़रूरत होती है, ठीक है। जो अपने बच्चे हैं जो पहले पढ़ रहे हैं वो ऑलरेडी आपको बता सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से एनिमेशन वहाँ पर यूज़ करी गई है, इंडस्ट्री में कहीं पर भी यूज़ नहीं हुए अपनी एसएससी कम्युनिटी के अंदर आप बोल सकते हो, इसीलिए मैंने यूनिक वर्ड लिखा यहाँ पर, ये कहीं पर भी उस लेवल की है नहीं। देन स्पीड बिल्डिंग टेस्ट होते हैं, ऐसे क्वेश्चन जो आपकी स्पीड को बिल्ड कर सकते हैं ताकि आप मेंटली स्टेप्स को कर पाओ, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को अलग से इकट्ठा करके आपके कोर्स के बीच में जहाँ जहाँ पर भी रिक्वायरमेंट है वहाँ पर टेस्ट लिए जाते हैं। कई जगह आपको मेंटल टेस्ट की रिक्वायरमेंट होती है, मेंटल टेस्ट यानी कि ऐसे क्वेश्चन जो आप मेंटली कर पाओ, ठीक है। स्पीड बिल्डिंग टेस्ट यानी कि ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी कैलकुलेशन जो आपको बार बार करनी पड़ती है, उनको मैंने इकट्ठा कर दिया तो उनको करने में आपकी स्पीड बिल्ड हो जाएगी। जमा घटा में तो आप स्पीड बिल्ड कर लोगे, लेकिन twenty percent more, twenty percent less या इस तरीके से इन चीज़ों की स्पीड मैं कैसे बिल्ड करूंगा, ये तो मैंने एग्जाम्पल लिया है ऐसे क्वेश्चंस के थ्रू, ठीक है। देन जो चीज़ें आपको मेंटली करनी होती हैं, पेन नहीं उठा के करना, ऐसे मेंटल टेस्ट भी बीच में आपको मिलते हैं। आपको क्विक रिवीजन पॉइंट्स मिलते हैं मैथ्स के अंदर भी, रीजनिंग के अंदर भी, जिनके अंदर आप सिलेबस को अगर आप उन क्विक रिवीजन पॉइंट्स को देखकर नोट्स बना लोगे, मतलब कि मान लो ज्योमेट्री का जो चैप्टर है पूरा दो घंटे के अंदर मैंने सारे कंसेप्ट करवा दिए, नंबर सिस्टम के एक घंटे के अंदर सारे कंसेप्ट करवा दिए, एवरेज के तीस मिनट के अंदर सारे कंसेप्ट करवा दिए, ऐसे क्विक रिवीजन पॉइंट्स का एक लेक्चर मिलता है लेक्चर के एंड में, ठीक है। तो पेपर के पास ये बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है बच्चे को। अगर उसको दो महीना हो गया, एक महीना हो गया किसी कंसेप्ट को किए और वो रिवाइज करवाना करना चाह रहा है, तो एक दिन में दो दिन में बैठकर सारे ये लेक्चर देख लो मैथ के, सारा सिलेबस फ्रेश हो जाएगा।
आपने यहीं से सिलेबस किया है और उसी सिलेबस के बेस पर मैंने क्यू आर पी जनरेट की है, तो ये यूनिक है, कहीं पर मिलता ही नहीं है, ठीक है। और साथ में मैथ्स के अंदर आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाते हैं उनके साथ साथ में। फिर भी मैं आपको ये बोलता हूँ कि खुद आपने नोट्स बनाने हैं, ठीक है। ये नोट्स मैंने ऐसे अवेलेबल करवा रखे हैं कि आपको खुद बनाने ही पड़े, आप वहाँ से ऐप के अंदर देख सकते हो, बट प्रिंट आउट ना निकलवाओ, खुद बना लो आप, ठीक है। क्यू आर पी देखकर भी आपको नोट्स हमेशा खुद ही बनाने चाहिए, आपके नोट्स हैं तो इनसे आपको मदद मिलेगी। नेक्स्ट, रीजनिंग के अंदर एक्सट्रीम प्रैक्टिस सेट है, बिकॉज रीजनिंग जो है एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर एक बार कंसेप्ट करने के बाद बार बार प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, तो यहाँ पर सर ने सेट्स दे रखे हैं। और यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल गाइडेंस हम बीच बीच में देते हैं। देखो, गाइडेंस और प्रैक्टिकल गाइडेंस में एक फ़र्क है। एक तो हवा हवाई बातें करें, एक एग्जैक्टली ये चीज़ बताएं कि तुम्हें ये प्रॉब्लम है और ये ऐसे ठीक होगी और आप उस चीज़ को फॉलो करो तो वो ठीक हो जाए प्रॉब्लम, ठीक है। तो मैं इस तरह की गाइडेंस ऐसे आप में हवा नहीं भरूंगा, come on you can do it फलाना ढिमकाना, आपकी एक्चुअल प्रॉब्लम का एक जेन्युइन सॉल्यूशन दिया जाएगा जिससे सॉल्यूशन होगा उन उन प्रॉब्लम्स का जिनको आपका पता भी नहीं कि वो प्रॉब्लम है, ठीक है। To actually get a job this time, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ में इंटरेस्टेड रहता हूँ कि मतलब जिस पर्पज़ के लिए हम मिले हैं इसी टाइम आपका वो पर्पज़ जो है वो फुलफिल हो जाए, ठीक है भाई। नेक्स्ट, Tier 2 बैचेज जो हैं वो कल लॉन्च करेंगे हम, आज बच्चों के एग्ज़ाम हो जाएंगे, ये मेरे को इन्फॉर्मेशन देनी थी। कल धूम धड़ाके से Tier 2 बैच लॉन्च करेंगे भाई, जो अपने प्रैक्टिस बैच हैं। देन नेक्स्ट है जी फ़ी। तो जैसे मैथ जो है इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, आप 12 मंथ के लिए एनरोल कर सकते हो, आप 8 मंथ के लिए एनरोल कर सकते हो, आप 4 मंथ के लिए एनरोल कर सकते हो। देन मैथ में आप अरिथमेटिक ले सकते हो, आप एडवांस ले सकते हो। अरिथमेटिक भी आप 6 महीने या 12 महीने के लिए ले सकते हो, एडवांस भी आप 6 महीने या 12, मतलब काफ़ी सारी हमने चॉइसेस रखी हैं कि बच्चे की जैसी भी रिक्वायरमेंट हो है उसको एक्स्ट्रा फीस ना देनी पड़े, वो किसी भी तरह के कोर्स के अंदर एनरोल कर ले। ऐसे ही रीजनिंग में भी चॉइसेस हैं, 12 महीने के लिए एनरोल कर लो, 6 महीने के लिए एनरोल कर लो। तो मैं सारी फ़ी तो यहाँ पर लिखूंगा नहीं, लेकिन मैंने एक काम किया है कि जितने भी ये कोर्सेज मैं आपको बता रहा हूँ, अलग-अलग जितने भी ऑप्शन है, हर एक कोर्स के ऊपर हमने डिस्काउंट दिया है। उसकी डिस्काउंट जो ऐप के अंदर जो कोर्स लिस्टेड है वो डिस्काउंटेड फ़ी पर ही लिस्टेड होगा। कई बच्चे कूपन वगैरह मांगते रहते हैं, भाई कूपन हम जनरेट ही नहीं करते हैं, वो ऐप के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है, हम जनरेट नहीं करते, क्योंकि कुछ बच्चे फिर कूपन बेचारे लगाएंगे नहीं, डिस्काउंटेड प्राइस पर बच्चों को मिल रहा है और कुछ महंगा खरीदे वो ठीक नहीं लगेगा। तो हम ऑलरेडी डिस्काउंटेड फी मर, फ़ी पर जो कोर्सेज हैं वो अवेलेबल कर देते हैं। लेकिन अब मेरी बात ध्यान से सुनो, वो तो अवेलेबल है ही, जो 12 महीने वाला कोर्स है।
हर एक कोर्स के ऊपर हमने डिस्काउंट किया, हर एक कोर्स की जो फ़ी है वो हमने डाउन करी, ठीक है। लेकिन जो 12 महीने वाला कोर्स है उसकी फ़ीस हमने बहुत ज़्यादा डाउन कर दी पहले के कंपैरिजन में, और साथ में उसके अंदर एक महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी दे रहे हैं। क्लियर है? तो जो 12 महीने वाले कोर्स हैं उनको आप टारगेट करिएगा। फिलहाल मैथ का 12 मंथ प्लस 1 मंथ का जो कोर्स है वो 1599 में आपको ऐप के ऊपर लिस्टेड मिलेगा। इंग्लिश का भी 1599, रीजनिंग का 13 महीने के लिए 899, ठीक है। और ये Tier 1 प्लस Tier 2 सब कुछ ये कवर कर रहे हैं ये सारे कोर्सेज। जीके का सब कुछ मैं बोल रहा हूँ, जैसे मैथ का arithmetic, advance, Tier 1 Tier 2 दोनों के लिए मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, सब कुछ जितना भी कंटेंट अवेलेबल है। ऐसे ही जीके में हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस, ज्योग्राफी सब कुछ, ठीक है। 12 मंथ प्लस 1 मंथ 1399 फिलहाल आपको लिस्टेड मिलेगा ऐप के अंदर, आप वहाँ पर जाकर इसके अंदर एनरोल कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। Then next, how to enroll in courses. आपको मैं ये भी बताऊंगा कि कोर्स में एनरोल करने से पहले आप उसको कैसे देख सकते हैं। मान लो आपको ये लगे कि यार मैं तो ये देखना चाह रहा हूँ कि कोर्स के अंदर है क्या, तो आप क्या करो, सबसे पहले तो अपनी ऐप को डाउनलोड करो, ठीक है। अपने हाथ में तो देख नहीं पाओगे, फ़ोन में ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। स्टेप 0 है इसलिए। स्टेप 1, जब आप ऐप को अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो, ऐप आप कहाँ से करोगे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिलवा दूंगा। वैसे काफ़ी बच्चे, मतलब ऑलमोस्ट जितने भी वीडियो देख रहे हैं सभी ने ऐप को डाउनलोड कर ही लिया होगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी फ्री चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जब आप जाओगे तो जो paid courses डेमो है इसके अंदर हर सब्जेक्ट का वन कंप्लीट टॉपिक डेमो में दे रखा है, वन कंप्लीट टॉपिक। जैसे जनरली आपको दो क्लासेस दी जाती हैं डेमो की, नहीं, दो क्लासेस में बहुत अच्छे से इंप्रेस किया जा सकता है। एग्जैक्टली क्या कंटेंट आपको मिलेगा, पूरा चैप्टर, जिससे बच्चा एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाए कि हाँ इस टीचर से मुझे समझ में आ जाएगा, ये कंटेंट जो है हाँ ये मेरे टाइप का है, मज़ा आ जाएगा, अब मैं एनरोल करूँ, ठीक है। तो paid courses डेमो के अंदर आपको वन कंप्लीट टॉपिक मिल जाएगा, यहाँ पर मैथ्स का आपको परसेंटेज मिल जाएगा, बाकी और भी सब्जेक्ट के हर एक के एक के कंप्लीट टॉपिक वहाँ पर पड़े हैं, उनकी पीडीएफ सब कुछ पड़ा है, ठीक है। तो आप वहाँ पर जाकर देख भी सकते हो। तो कोर्सेज में कैसे एनरोल करना है, जो ऐप है उसको जब आप इंस्टॉल करोगे तो जो paid courses वाला टैब है इसके ऊपर जब आप क्लिक करोगे तो ये खुलेगा। जब ये खुलेगा तो इसके अंदर मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके ऐसे अलग-अलग आपको सब्जेक्ट दिखेंगे। जब आप मैथ के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको ये सारे कोर्सेज की चॉइस दिखेगी। अरिथमेटिक 6 महीने 12 महीने, एडवांस 6 महीने 12 महीने, math 12 month 8 month 4 month, ठीक है। तो इनमें आप ये देखोगे क्योंकि 12 मंथ वाला हमने सबसे ज़्यादा डाउन किया है, ठीक है। बच्चे के लिए वही फ़ायदेमंद रहता है कि एक बार वो एजुकेशन के अंदर इन्वेस्ट कर दे, फिर बिना ज़्यादा सोचे, नहीं तो बच्चा क्या करता है इधर उधर उधर ऐसे भटकता रहता, फिर वो पढ़ता रहे तभी उसकी जॉब मिलती है।
ठीक। तो जिस भी सब्जेक्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे वो जो कोर्सेज हैं आपको वो दिखने लगेंगे, उनके जो जो भी कोर्सेज हैं। ठीक है मेरे भाई। So that's all, let's work for a rank in top 100। जो 2000 जो पिछले वाला अभी 23 वाला तो अभी होएगा है ना, जो 22 वाला है, जो पिछले वाला जो रिजल्ट आया है उसमें हज़ारों स्टूडेंट के सिलेक्शन हुए हैं। बहुत सारे बच्चे टॉप 100 रैंक के अंदर हैं, टॉप 1000 के नीचे तो बहुत सारे बच्चे हैं। और यूट्यूब के ऊपर जो कम्युनिटी पोस्ट है वहाँ पर बहुत सारे फ़ोटो लगाए भी थे ना, कई हफ्तों तक तो वो ख़त्म ही नहीं हुए, इतने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फ़ोटो हमने डिस्प्ले किए थे जो बच्चे हैं। और ये तो वो बच्चे हैं, मैं ये नहीं करता कि हाँ यार तेरा सिलेक्शन हो गया मेरा फॉर्म भर दे या ये कर दे वो कर दे, जिन्होंने सामने से रिजल्ट बताया है, बस जिसने सामने से गूगल फॉर्म भरा है वो हमने मान लिया है ना, ऐसे खुद जाकर मांगते नहीं हैं। तो हम जो तैयारी करेंगे वो इस लेवल की करेंगे, बाकी हम इस लेवल की तैयारी करेंगे, आप किस लेवल की उसके साथ करोगे वो डिसाइड करेगा कि टॉप 100 में रैंक आ जाएगा, टॉप 1000 में रैंक आ जाएगा, इंस्पेक्टर की रैंक मिलेगी, ऑडिटर की रैंक मिलेगी, जो भी आपको रैंक मिलेगी। ठीक है, अभी से तैयारी करो, इजीली हो सकता है, बढ़िया टाइम है 2024 के लिए, सारे एग्जाम्स को टारगेट कर सकते हो, CGL, CHSL, MTS, CPO, सारे एग्जाम्स को टारगेट करो। ठीक है, जब एक बार एक एग्जाम के अंदर ड्रीम पोस्ट मिल जाती है, बाकी की डीवी स्किप कर दो। ठीक है मेरे भाई, और कोई भी क्वेरी हो आपको तो आप WhatsApp कर सकते हो या कॉल कर सकते हो इस नंबर के ऊपर। एक और बात, I can bet, मैं बेट ले सकता हूँ कि पूरी इंडस्ट्री के अंदर जो सपोर्ट टीम है सबसे बेस्ट सपोर्ट टीम अपनी है। ठीक है, कई बार मैं वीडियोस के नीचे कहीं कहीं कमेंट देखता हूँ कि सर मैं फ़ोन कर रहा हूँ, ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही, ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही। ठीक है, कोई भी आपको प्रॉब्लम होगी तुरंत ये आपको सोल्व करके देगी। ठीक है, और दूसरा जो यूट्यूब के कमेंट है उसके ऊपर मैं हमेशा नज़र रखता हूँ। अगर कोई एक कमेंट आए कि सर सो एंड सो दिन फ़ोन किया था, मैं क्या भाई उस दिन छुट्टी थी, तुम कल फ़ोन करो। ठीक है, तो कोई भी कुछ भी प्रॉब्लम होगी आप यहाँ पर कॉल कर सकते हो, आपकी हमेशा मदद की जाएगी। सो दैट्स ऑल भाई इस वीडियो के अंदर। Bye bye, take care. हाँ भाई, एक चीज़ तो मैं बताना भूल ही गया कि ये जो डिस्काउंट कर रखा है फ़ी के अंदर, ये नेक्स्ट 3 डेज़ के लिए रहेगा। और जो 2024 वाले बच्चे हैं, फ़िलहाल जो अपनी मैथ की बुक है और रीजनिंग की बुक है फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है मैथ की बुक, और रीजनिंग की बुक जो है वो फ्लिपकार्ट और अमेजन दोनों के ऊपर अवेलेबल है। उसका भी आज लास्ट डे है, उसका प्राइस हमने बहुत ज़्यादा डाउन कर रखा है। जो 2024 वाले बच्चे हैं वो उससे डेफिनेटली बेनिफिट होगा उनको। Tier 2 वाले बच्चों को मैं नहीं बोलूँगा, अभी दिन कम है आपके एग्जाम के। ठीक है, लास्ट डे है उसका। 500 के करीब प्राइस है मैथ की बुक का, 350 के अंदर वो लिस्ट कर रखी है, 349 के अंदर, तो आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं।